हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Gaur Classes पर। तो बच्चों आज की जो क्लास है उसमें हम करते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन Probability के। तो अब ये यहाँ पर हम सिर्फ क्वेश्चंस करने वाले हैं। अगर आपको कंसेप्ट समझना है, फार्मूला समझना है तो उसके लिए आपको One Shot पे जाना पड़ेगा। One Shot में सारे फार्मूलाज मैंने डिस्कस किए हुए हैं, सारा बेसिक कंसेप्ट डिस्कस किया हुआ है। वो देखने के बाद, वो समझने के बाद फिर आप जो क्वेश्चन मैं इसमें बता रहा हूँ वो क्वेश्चन आप खुद ट्राई करें पहले और उसके बाद फिर आगे वीडियो को देखें। तो सबसे जो पहला क्वेश्चन है उसमें कहता है कि आपको कहता है M is the mean of the Poisson distribution. M क्या है यहाँ पर? मीन है पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन का, then it's standard deviation. अब पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन का कंसेप्ट अगर आपको याद हो तो उसमें जो मीन होता है और वेरिएंस होता है ये दोनों सेम होते हैं। तो अगर मीन एम है तो इसका मतलब जो वेरिएंस है वो भी यहाँ पर एम ही होगा। तो जो वेरिएंस आएगा ये भी एम होगा। लेकिन पूछ रहा है ये हमसे स्टैंडर्ड डेविएशन। तो स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होता है? स्टैंडर्ड डेविएशन होता है स्क्वायर रूट ऑफ वेरिएंस, यानी हमारे पास आंसर आ जाएगा इसका रूट एम। तो इसमें से हमारे पास ऑप्शन बनेगा A. The normal distribution curve is symmetrical about. जब नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व हम बनाते हैं इस तरीके से जब हम बनाते हैं तो ये यहाँ पर सिमेट्रिक होता है। तो यहाँ पर सिमेट्रिक होता है तो इसमें से क्या आपके पास ऑप्शन होता है? तो यहाँ पर ये जो आपके पास आता है, यहाँ पर ये मीन की वैल्यू होती है हमारे पास, यानी म्यू जो रैंडम वेरिएबल है इसमें एक्स वो म्यू के बराबर होता है, यानी इसमें ऑप्शन आएगा आपका एक्स इक्वल्स टू म्यू। इस तरह का क्वेश्चन मैं कहूँ तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसमें आपको के की वैल्यू निकालनी होती है और मोस्ट प्रोबेबली या तो एमसीक्यू में या सब्जेक्टिव में कैसे भी ये क्वेश्चन आ सकता है। तो इसमें आपको करना क्या होता है, यहाँ पर जो Probability होती है उसका अगर आप सम करते हैं तो टोटल हमेशा वन के बराबर होता है। तो यहाँ पर जब आप इसका टोटल करोगे तो देखो सेवन और two nine, nine plus one ten, तो टेन तो के स्क्वायर आ गया, फोर फोर थ्री सेवन, सेवन और टू नाइन, इधर से आ गया नाइन के और इसका टोटल आ गया वन। तो वन को आप इधर ले लो और यहाँ पर इसके करो आप मिडिल टर्म स्प्लिटिंग करके यहाँ पर दो फैक्टर कर दो। तो यहाँ फैक्टर करेंगे आएगा आपके पास ten k square, ten k minus k minus one. तो यहाँ से आप टेन के कॉमन निकाल दोगे तो इधर बचेगा के प्लस वन, यहाँ से माइनस वन कॉमन निकाल दो, यहाँ आ गया के प्लस वन। तो एक फैक्टर टेन के माइनस वन है और एक फैक्टर के प्लस वन है। तो के की वैल्यू आप यहाँ से निकालेंगे तो वन बाई टेन आएगी और के की वैल्यू आप यहाँ से निकालेंगे तो माइनस वन आएगी। अब Probability आपको पता है कि नेगेटिव हो नहीं सकती तो इसको कर देना आप कैंसिल, तो के की वैल्यू बचेगी वन अपॉन टेन, यानी इसका ऑप्शन आ गया ए।
कहता है कि x is a normal variate with mean mu and standard deviation this. अगर हमारे पास x एक नॉर्मल वेरिएट है तो इसको जब हम z में कन्वर्ट करते हैं, स्टैंडर्ड नॉर्मल वेरिएट में कन्वर्ट करते हैं, तो उस सिचुएशन में जो मीन होता है वो वन के बराबर होता है और स्टैंडर्ड डेविएशन जीरो के बराबर होता है। उल्टा बोल दिया हमने, मीन उसमें ज़ीरो के बराबर होता है और स्टैंडर्ड डेविएशन वन के बराबर होता है, तो आंसर आएगा इसमें डी। मीन होगा ज़ीरो और स्टैंडर्ड डेविएशन होगा वन। जब भी आप x से z में कन्वर्ट करते हो तो ये कंडीशन यहाँ पर होती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। यहाँ पर ये कहता है the mean of the number obtained on throwing a die having written one on three faces, two on two faces and five on one faces. अब यहाँ पर जो डाई हमारे पास है वो नॉर्मल डाई नहीं है। नॉर्मल डाई में तो एक दो तीन चार पाँच छः होते हैं। यहाँ पर कह रहा है कि जो डाई है उसमें तीन जगह पर तीन जगह पर वन लिखा हुआ है, दो जगह पर टू लिखा हुआ है और एक जगह पर पाँच लिखा हुआ है। तो अब आपको उसका मीन बताना है। तो उस मीन बताने के लिए पहले आपको इसका डिस्ट्रीब्यूशन बनाना पड़ेगा। अब x यहाँ पर किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, जो डाई आप फेंकते हो उस पर जो नंबर आ रहा है वो x है यहाँ पर। तो x की वैल्यू वन हो सकती है, x की वैल्यू टू हो सकती है और x की वैल्यू फाइव हो सकती है। अब वन की Probability निकालो, ये तो बन गया x। अब यहाँ पर आप देख रहे हो डाई पे तीन जगह लिखा हुआ है वन, तो मतलब इसकी Probability आ गई थ्री अपॉन सिक्स। इसको काटो मत, ऐसे ही रहने दो। फिर टू लिखा हुआ है दो जगह पर, तो उसकी Probability आ गई टू अपॉन सिक्स। फाइव लिखा हुआ है एक ही जगह पर, इसकी Probability आ गई वन अपॉन सिक्स। अब हमसे पूछा गया इसने मीन, तो मीन का फार्मूला क्या होता है? मीन जब हम निकालते हैं तो x को पी एक्स से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो वन को इससे मल्टीप्लाई करोगे आप थ्री अपॉन सिक्स आ गया, टू से इसको करेंगे तो फोर अपॉन सिक्स आ गया, इधर से फाइव अपॉन सिक्स आ गया। तो पाँच चार नौ और तीन बारह, बारह को डिवाइड करोगे आप छः से तो मीन आ जाएगा इसका टू। तो ऑप्शन बनेगा इसमें B. Let x represent the difference, difference between the number of tails obtained when a coin is tossed six times, then the possible values of x. यहाँ पर x किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? The difference between the number of tail. जब हम कॉइन को छः बार फेंकते हैं तो नंबर ऑफ हेड और टेल दोनों आएगा यहाँ पर। डिफरेंस तो हम इसी का निकालेंगे, difference between the number of head and tail when a coin is tossed. तो मान लो हमने कॉइन को फेंका छः बार तो हेड आया और टेल आया। जब कॉइन को आपने छः बार फेंका तो हेड मान लो आ गया सिक्स टाइम्स, तो टेल आएगा इसमें ज़ीरो। अगर हेड पाँच बार आता है तो एक बार टेल आया होगा, अगर ये चार बार आता है तो ये दो बार आया होगा, ये अगर तीन बार आ रहा है तो टेल भी तीन बार आएगा। और फिर इसका उल्टा प्रोसेस कर दो, ये दो चार हो गया, ये वन फाइव हो गया और ये ज़ीरो सिक्स हो गया। अब निकालो आप इसका डिफरेंस।
तो सिक्स और जीरो का डिफरेंस करेंगे सिक्स, इसका फोर, इसका टू, इसका ज़ीरो। अब यहाँ डिफरेंस करोगे तो माइनस टू मत लिखना, क्योंकि डिफरेंस पूछ रहा मतलब उनके बीच का गैप कितना है, तो गैप वो टू ही है। तो यहाँ टू लिखना, यहाँ फोर, यहाँ पर सिक्स। तो अब x इसको इसी को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो x की वैल्यू क्या हो सकती है, देखो जीरो आ गई x की वैल्यू, टू आ गई, फोर आ गई, सिक्स आ गई। नीचे भी टू फोर सिक्स आ रहा है, लेकिन दोबारा उसको लिखने की ज़रूरत है नहीं। तो x की वैल्यू जीरो टू फोर सिक्स, यानी ऑप्शन बनेगा इसमें बी। उसके बाद आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर सेवन। सेवन्थ क्वेश्चन में कहता है कि random variable x has the Poisson distribution with mean two. Mean आपको यहाँ पर टू दे रखा है, यानी जो हम लैम्डा लेते हैं वहाँ पर उसकी वैल्यू आपको टू दे रखी है, और पी की वैल्यू कह रहा है कि x ग्रेटर देन 1.5। अब पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन जो होता है ये रिप्रेजेंट करता है डिस्क्रीट वेरिएबल को। तो अगर हम x ग्रेटर देन 1.5 लिख रहे हैं तो इसका मतलब आ गया कि अब ग्रेटर देन में तो कहाँ तक होगा हमें नहीं पता, क्योंकि n तो इसमें बहुत सारा है, n का तो इसने दिया ही नहीं है कुछ कहाँ पर है। तो हम क्या करेंगे, जो हम जब इस तरह से लिखते हैं, जैसे ग्रेटर देन जब भी लिखा होता है, मान लो हम लिखते हैं p x greater than three, तो इसका मतलब है कि हम four five six seven eight nine ten इस तरह से लिखना चाह रहे हैं। तो वो सारा ना लिखकर हम क्या करते हैं, वन में से जो उससे बाकी जो नंबर है उसको माइनस कर देते हैं। तो जब आप इसके लिए लिखोगे तो इसके लिए लिखोगे one minus p x equals to zero और एक्स इक्वल्स टू वन। सिर्फ ये दोनों लिखने हैं, one point four, one point three, one point two नहीं लिखना, क्योंकि पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन में आपको रिप्रेजेंट करना है डिस्क्रीट वेरिएबल को। तो 1.5 से पहले आप सिर्फ वन लोगे और वन से पहले वो जीरो आ जाएगा, यानी इन दोनों को अगर आप माइनस कर देते हो तो इसकी वन में से माइनस कर देते हो तो इसकी वैल्यू आ जाएगी ग्रेटर देन 1.5। अब यहाँ पर आपके पास फार्मूला लगा दो पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन का, e raise to power minus lambda, lambda की जगह आ गया ये, लैम्डा की power zero divided by zero factorial, e की पावर माइनस टू, फिर टू की पावर यहाँ पर वन आ जाएगा डिवाइडेड बाय वन फैक्टोरियल। ई की पावर माइनस टू दोनों में कॉमन है, निकाल दो बाहर, ये भी वन हो जाएगा, ये भी वन हो गया, तो ये तो वन आ गया और ये आ गया टू, तो टू प्लस वन थ्री, तो आ गया वन माइनस थ्री ई की पावर माइनस टू। तो ऑप्शन में आपको दिया हुआ वन माइनस थ्री ई की power minus two, option number D. यहाँ पर कहता है कि Kuhu and Beena are two equally capable badminton player. Kuhu और बीना दोनों इक्वली कैपेबल हैं, दोनों की जो क्षमता है वो बराबर है। Probability that Beena will beat Kuhu in three games out of four is twenty five percent. अब जो बीना है वो चार गेम में से तीन गेम में कुहू को हरा देती है, इसकी Probability जीरो, इसकी Probability ट्वेंटी फाइव परसेंट है। तो क्या ये स्टेटमेंट करेक्ट है?
अगर आप ऐसे देखोगे कि भाई दोनों इक्वली कैपेबल है, आप कहोगे नहीं फिफ्टी परसेंट होना चाहिए, लेकिन सोचो फिफ्टी परसेंट होगा कैसे जब दोनों इक्वली कैपेबल हैं और चार गेम हो रहे हैं, चार में से तीन गेम के रिजल्ट के बारे में बात कर रहे हैं, तो कोई ना कोई तो जीतेगा ना उसमें, तो एक जना तो ज़्यादा जीतेगा, बेशक कैपेबल प्लेयर है। तो आप यहाँ पर जो Probability निकाल रहे हो वैसे ठीक दे रखी है, लेकिन आप निकालोगे कैसे? निकालने के लिए अब क्योंकि दोनों इक्वली कैपेबल है तो इसका मतलब जो पी की वैल्यू है हारने की और जीतने की दोनों की वैल्यू वन बाई टू ही रहेगी, दो, क्योंकि दोनों इक्वली कैपेबल प्लेयर हैं। अब गेम हो रहे हैं चार, गेम हो रहे हैं चार, तो आपको Probability निकालनी है जीतने की, तो चार गेम में से तीन गेम के अंदर बीन, आ, कौन जीतती है? बीना जीत रही है। चाहे आप यहाँ पर बीना ले लो, चाहे यहाँ पर आप कुहू ले लो, करना दोनों का तरीका एक ही रहेगा। तो फोर सी थ्री और वन बाई टू की पावर थ्री और वन बाई टू की पावर वन, तो फोर सी थ्री को आप सॉल्व करोगे तो फोर आ जाएगा, और इसको सॉल्व करोगे वन अपॉन टू की पावर थ्री करोगे वन अपॉन एट ये और ये, यानी वन अपॉन सिक्सटीन। तो रेशो में तो आ गया वन अपॉन फोर, लेकिन इसने दिया आपको परसेंटेज में, तो परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए आ जाएगा वन अपॉन फोर इंटू में हंड्रेड करोगे आप तो ट्वेंटी फाइव परसेंट आ गया। यानी जो असर्शन है आपका ये ट्रू दे रखा है, ये तो आपको ट्रू दे रखा है, ठीक है। रीजन में कह रहा है the probability of R success in N trial denoted by this is given by this. ये कह रहा है कि जो इसकी सक्सेस है, अगर हम P X equals to R ले रहे हैं तो इसका फार्मूला हो गया एन सी आर, पी की पावर आर, क्यू की पावर एन माइनस आर। अब आर की वैल्यू जीरो वन टू थ्री जो भी हो सकती है, पी को यहाँ सक्सेस से डिनोट किया गया, क्यू को यहाँ फेलियर से डिनोट किया गया। अब यहाँ पर जो हमने ये निकाली है Probability, हम इसी रूल का रूल यूज़ करके तो निकाली है कि भाई चार गेम हो रहे थे, चार में से वो तीन जीत गई, तो N C R N C R, P की वैल्यू यहाँ पर पुट कर दी, क्यू की वैल्यू यहाँ पुट कर दी, जो यहाँ पर थी पावर वो यहाँ पर पावर लगा दी हमने और यहाँ पर लगा दी, मतलब ये फार्मूला ठीक है और इसको ये करेक्टली एक्सप्लेन भी कर रहा है, तो इसका मतलब इसमें ऑप्शन बनेगा हमारा ए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें कहता है कि in a group of thirty scientist working on an experiment, twenty never commit error in their work and are reporting result elaborately. Two scientist are selected at random from the group. Find the probability distribution of the number of selected scientists who never commit error in the work and reporting. तो अब यहाँ पर जो तीस साइंटिस्ट हैं, तीन साइंटिस्ट में से बीस साइंटिस्ट ऐसे हैं जो कभी भी twenty never commit error in their work, तो जो अपने वर्क के अंदर कभी भी गलती नहीं मानते हैं, ठीक है, and are reporting result elaborately, उसी के हिसाब से अपना वो रिजल्ट बनाते हैं। तो अब हमें जो Probability निकालनी है, हमें जो डिस्ट्रीब्यूशन बनाना है वो इसी के अकॉर्डिंग बनाना है। कह रहा है find the probability distribution of number of selected scientist who never commit error in their work and reporting. तो इसका मतलब इसको तो हम सक्सेस ले लेते हैं। अब पीक सक्सेस आएगी तो क्या आएगी, ऐसे साइंटिस्ट हैं आपके पास ट्वेंटी और अपॉन में थर्टी, तो ये तो आ गया टू अपॉन थ्री, तो इसका मतलब क्यू आएगा वन अपॉन थ्री।
अब आपको टोटल दो साइंटिस्ट वहाँ से चूज करने हैं, ठीक है, टू साइंटिस्ट आर सिलेक्टेड, यानी एक्स की वैल्यू क्या हो सकती है, एक्स की वैल्यू हो सकती है जीरो, वन और टू। अब यहाँ पर रिपीटेशन वाला मामला, यहाँ पर देखो क्वेश्चन में कहीं पर यह नहीं लिखा कि रिपीटेशन है या नहीं है, ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ। अब यहाँ पर आप क्वेश्चन की लैंग्वेज से समझो कि यहाँ रिपीटेशन हो रहा है या नहीं हो रहा है। जब आप साइंटिस्ट को चूज करोगे तो आप रिपीटेशन तो कर ही नहीं सकते ना। एक साइंटिस्ट आपने अगर पिक कर लिया तो दूसरा साइंटिस्ट वही तो नहीं हो सकता, उसके लिए आपको कोई दूसरा लेना पड़ेगा। यानी यहाँ पर रिपीटेशन नहीं हो रहा, तो यहाँ पर जो रिपीटेशन जब हम करते हैं तो उसमें बाइनोमियल लगाते हैं, रिपीटेशन नहीं करते तो बाइनोमियल नहीं लगाना है, तो यहाँ पर बाइनोमियल हमें नहीं लगाना है। अब x की वैल्यू अगर जीरो है तो उस केस में जो Probability है वो क्या बनेगी, x की वैल्यू जीरो करने पर Probability बनेगी आपने जो साइंटिस्ट चूज़ करे हैं ना वो ये वाले चूज़ नहीं करे, आपने दूसरे चूज़ करे। दूसरे कौन से, जो बाकी के दस रह गए हैं, उस दस में से आपने उस दस में से आपने दोनों के दोनों चूज़ कर लिए, डिवाइडेड बाय टोटल कितने थे थर्टी, उसमें से आपने दो चूज़ करने हैं। और इसका कम्बिनेशन का तरीका मैंने आप लोगों को बताया हुआ है, शॉर्ट तरीका किस तरीके से सॉल्व आपको करना है। ऊपर आप लिखेंगे सिर्फ टेन इंटू में nine divided by two factorial, नीचे आप लिखेंगे थर्टी इंटू में twenty nine divided by two factorial. ये कैंसिल हो जाएगा, ये इससे कैंसिल होगा और ये इससे कैंसिल होगा, तो ये बनेगा आपका थ्री अपॉन ट्वेंटी नाइन। जब हम वन लेंगे तो वन का मतलब क्या होगा कि हमने एक साइंटिस्ट इन दस में से चूज़ करा है और एक साइंटिस्ट बीस में से चूज़ किया है, नीचे वही रहेगा। तो टेन सी वन की वैल्यू तो टेन होती है और ट्वेंटी सी वन की वैल्यू ट्वेंटी होती है। नीचे आपके पास ये आ जाएगा थर्टी इंटू में ट्वेंटी नाइन और डिवाइडेड बाई टू फैक्टोरियल को मैं सिर्फ टू लिख दूँ क्योंकि टू फैक्टोरियल तो टू के बराबर ही होता है। इससे ये कैंसिल कर दो आप तीन पे, ये टू ऊपर चला जाएगा तो ये बनेगा फोर्टी अपॉन में एटी सेवन। उसके बाद अगर दो हम लेते हैं एक्स की वैल्यू तो इसका मतलब दोनों साइंटिस्ट हमने यही वाले चूज़ करें, तो ये आ जाएगा twenty C two divided by thirty C two. तो ट्वेंटी सी टू फिर आप ऐसे ही सॉल्व करो, ट्वेंटी इंटू में nineteen divided by two factorial, thirty into में twenty nine divided by two factorial. तो ये कैंसिल, इधर से ये कैंसिल, और तो कुछ होगा नहीं कैंसिल, तो वो आ जाएगा थर्टी एट अपॉन में एटी सेवन। तो ये तो बन गया आपके पास डिस्ट्रीब्यूशन। अब कहता है कि आगे कि find the expected value of the distribution. जब डिस्ट्रीब्यूशन इसने बनाने को बोला हो तो प्रॉपर टेबल में आप ज़रूर लिखा, लिख के दिखा देना। एक्स की वैल्यू ज़ीरो, वन और टू, और पी एक्स की वैल्यू आ गई यहाँ से three upon twenty nine, forty upon eighty seven and thirty eight upon eighty seven.
ठीक है, अब उसके बाद ई एक्स पूछ रहा है मतलब एक्सपेक्टेशन पूछ रहा है, तो उसके लिए आप इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे जीरो आ जाएगा, इसको इससे करोगे forty upon eighty seven plus thirty eight को टू, टू से मल्टीप्लाई कर लोगे तो कितना आ जाएगा, टू एट ज़ सिक्सटीन, टू थ्री ज़ सिक्स प्लस वन सेवन। वन वन सिक्स को आप डिवाइड करोगे एटी सेवन से तो आपके पास ये बनेगा वन पॉइंट समथिंग बनेगा, तो आ जाएगा वन पॉइंट थ्री थ्री। तो ये आपका आंसर आ जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें कहता है कि out of a group of eight highly qualified doctors in a Jaipur hospital, Jaipur hospital के अंदर आठ क्वालिफाइड डॉक्टर्स हैं और six are very kind and cooperative with their patient and so are very popular. और उसमें से छः डॉक्टर ऐसे हैं जो बहुत अच्छे हैं, काइंड हैं और अपने पेशेंट के साथ अच्छा व्यवहार करते हैं, बातचीत करते हैं, उनसे थोड़ा सा उन्हें सांत्वना देते रहते हैं। तो और जो बाकी के जो दो डॉक्टर हैं ना वो थोड़े से रिजर्व हैं। ऐसा नहीं कि वो गलत हैं डॉक्टर या अच्छे नहीं हैं डॉक्टर, लेकिन वो रिजर्व है, अपना काम करते हैं, भैया इलाज करना है बस, और ज़्यादा कुछ नहीं। कोई फीलिंग एक दूसरे के साथ अटैच नहीं करते कि भाई पेशेंट के साथ कुछ ज़्यादा बातचीत करते हो, ऐसा नहीं है। For a health camp three doctors are selected at random. अब हेल्थ कैंप के लिए आपको तीन डॉक्टर्स का सिलेक्शन करना है। Find the probability distribution of the number of popular doctor. तो पॉपुलर डॉक्टर का आपको Probability डिस्ट्रीब्यूशन बनाना है। तो अगर हम एक्स को यहाँ पर रिप्रेजेंट करते हैं, let X be the number of number of popular doctors. तो अब यहाँ पर एक्स की वैल्यू क्या क्या हो सकती है, हम कहते हैं भाई हमने एक भी पॉपुलर डॉक्टर चूज़ नहीं करना, ठीक है, या फिर हम कहेंगे कि एक पॉपुलर डॉक्टर ले चलते हैं, बाकी के दो बाकियों में से ले लेंगे, और या फिर हम कहेंगे कि भाई दो पॉपुलर डॉक्टर ले लो, या फिर हम कहेंगे कि तीन पॉपुलर डॉक्टर ले लो। तो ऐसे हो सकता है। तो जब आप इसकी Probability बनाओगे, अगर हम जीरो ले रहे हैं तो जीरो का मतलब है कि हम क्या कह रहे हैं कि हमें पॉपुलर डॉक्टर नहीं चाहिए भाई, हमें बाकी डॉक्टर्स में से लेना है। अब बाकी डॉक्टर्स में जब हम सेलेक्ट करने जाते हैं तीन डॉक्टर को, तो हम देखते हैं डॉक्टर तो दो ही बचे हमारे पास, तो सिलेक्शन कहाँ से करें, तो टीम तो बनी नहीं। अब टीम नहीं बनी तो मतलब ये वाली Probability ख़त्म, ये तो पॉसिबल ही नहीं होगा। तो जब हम एक डॉक्टर चूज़ करेंगे तो एक डॉक्टर का मतलब हो गया कि हमने जो डॉक्टर चूज़ करने हैं उन छः में से हमने एक डॉक्टर चूज़ कर लेना है, और बाकी के जो हमारे पास बचेंगे दो डॉक्टर, वो दोनों के दोनों चूज़ कर लिए, डिवाइडेड बाय टोटल आठ डॉक्टर हैं, हमें तीन की टीम चाहिए तो एट सी थ्री। अब सिक्स सी वन को अगर आप सॉल्व करोगे तो ये बनेगा आपके पास सिक्स और two C one, two C two one के बराबर होता है। Eight C three, eight C three की अगर हम वैल्यू निकालेंगे तो आएगी हमारे पास एट सेवन जब फिफ्टी सिक्स, तो फिफ्टी सिक्स ही आएगा। ठीक है, आप इसको कॉम्बिनेशन वाले फार्मूले से सॉल्व कर लो या जो शॉर्टकट तरीका बता रखा है मैंने वैसे सॉल्व करो, तो ये आएगा आपके पास थ्री अपॉन में ट्वेंटी एट।
अगर हम दो डॉक्टर की टीम ले रहे हैं और मतलब दो डॉक्टर पॉपुलर में से चूज़ कर रहे हैं तो छः पॉपुलर थे उसमें से दो चूज़ कर लिए और एक जो हमने यहाँ से चूज़ कर लिया, नीचे तो हमारा टोटल एट ही रहेगा। तो सिक्स सी टू को अगर आप सॉल्व करोगे तो ये बनेगा हमारे पास फिफ्टीन, टू सी वन की वैल्यू टू, नीचे आ जाएगा फिफ्टी सिक्स, तो आ जाएगा फिफ्टीन अपॉन में ट्वेंटी एट। तीन का मतलब है कि तीनों के तीनों डॉक्टर हमने यहाँ से चूज़ कर लेने हैं। तो सिक्स सी थ्री की वैल्यू निकालेंगे तो आ जाएगी आपके पास ट्वेंटी, नीचे आपके पास फिफ्टी सिक्स, फिर आप इसको काट दो, चार से काट दो तो ये आ जाएगा फाइव अपॉन फोर्टीन। तो ये तो बन गया हमारे पास डिस्ट्रीब्यूशन। अब आगे कहता है कि फाइंड द Probability डिस्ट्रीब्यूशन, बस डिस्ट्रीब्यूशन ही बनाना है इसमें और कुछ नहीं करना। मीन वगैरह अगर पूछेगा तो बता देना, नहीं तो कोई ज़रूरत है नहीं। तो यहाँ बस डिस्ट्रीब्यूशन बना दो आप। तो x की वैल्यू वन, ज़ीरो वाला लिखो या मत लिखो कोई दिक्कत नहीं है, उसकी Probability तो ज़ीरो है। तो three upon twenty eight, fifteen upon twenty eight और फाइव अपॉन फोर्टीन। तो ये बन गया इसका डिस्ट्रीब्यूशन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसमें कहता है in a manufacturing unit inspection from a lot of twenty basket which include six defective, a sample of two basket is drawn at random without replacement. अब यहाँ पर वर्ड दे दिया इसने विदाउट रिप्लेसमेंट, क्योंकि यहाँ बास्केट है तो बास्केट में नहीं पता आपने भाई एक बास्केट चूज़ करी है उसको आप दोबारा भी चूज़ कर सकते हो, ठीक है, उससे कुछ फ़र्क पड़ेगा नहीं। तो आपके पास जिसमें जो डिफेक्टिव बास्केट है वो तो है सिक्स और जो नॉन डिफेक्टिव है ये होगी आपके पास फोर्टीन, टोटल तो ट्वेंटी है ही। अब हमें एक सैंपल ऑफ टू बास्केट, दो बास्केट का हमें सैंपल निकालना है और डिस्ट्रीब्यूशन हमें किसके हिसाब से बनाना है, नंबर ऑफ डिफेक्टिव बास्केट। तो जो आपको डिस्ट्रीब्यूशन बनाना है ना वो हमारी सक्सेस है, यानी वो हम एक्स से रिप्रेजेंट करेंगे। तो let X represent number of number of defective basket. तो इसमें जब आप करोगे सॉल्व तो एक्स की वैल्यू क्या हो सकती है आपके पास, जीरो हो सकती है। जीरो का मतलब है कि जो आपने बास्केट निकाली है उसमें से एक भी डिफेक्टिव नहीं है। तो डिफेक्टिव वाली हमारी छः थी, छः में से हमने एक भी डिफेक्टिव नहीं निकाली, हमने जो दोनों बास्केट निकाली है वो इसमें से निकाली है, divided by twenty C two. Fourteen C two को सॉल्व करेंगे तो ये बन जाएगा आपके पास फोर्टीन कटेगा आपके पास थर्टीन सेवन या नाइन्टी वन आ जाएगा, नीचे आ जाएगा आपके पास ये ट्वेंटी सी टू करोगे तो दस नब्बे वन नाइन्टी, और तो ये आगे कटेगा नहीं। अगर हम वन लेंगे तो वन का मतलब हुआ कि एक बास्केट हमने डिफेक्टिव से ले ली और एक बास्केट हमने यहाँ से ले ली।
नीचे तो यही रहेगा, तो सिक्स सी वन की वैल्यू सिक्स आ गई और यहाँ फोर्टीन आएगा, फोर्टीन सिक्स eighty four divided by one ninety. उसके बाद फिर दो बास्केट का मतलब हो गया कि हमने दोनों बास्केट छः में से ले ली। सिक्स सी टू को सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा फिफ्टीन, नीचे आ गया आपके पास वन नाइन्टी। यहाँ से आप इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में भी लिख सकते हो काट के, दो से आपने इसको काट दिया और पाँच से हमने इसको काट दिया। तो जब डिस्ट्रीब्यूशन ये पूछेगा तो डिस्ट्रीब्यूशन में आप जो स्टैंडर्ड वाली वैल्यू है ना ये लिखना। तो डिस्ट्रीब्यूशन बनेगा हमारा एक्स की वैल्यू ज़ीरो, वन और टू। अब Probability आ गई आपके पास ninety one upon one ninety, forty two upon ninety five, three upon thirty eight. अब इसमें पूछा आपसे ई एक्स, ई एक्स मतलब इसका मीन। तो ई एक्स निकालने के लिए हम क्या करते हैं, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे जीरो आ जाएगा, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टी टू अपॉन में फोर्टी टू अपॉन में नाइन्टी फाइव आ गया, प्लस इसको इससे करेंगे तो आ जाएगा सिक्स अपॉन में थर्टी एट। इसको और काट लो आप, एलसीएम ले लेंगे, इसका आ जाएगा नाइन्टी फाइव, तो फिफ्टी सेवन अपॉन में नाइन्टी फाइव। अब फिफ्टी सेवन को आप डिवाइड कर दोगे नाइन्टी फाइव से तो आपके पास जो आंसर है कितना बन जाएगा, ज़ीरो पॉइंट समथिंग आएगा हमारे पास। चेक कर लेते हैं एक बार फटाफट। Fifty seven divided by ninety, ninety five, तो ज़ीरो पॉइंट सिक्स, ये तो बन गया इसका मीन। अगर इसमें, इसमें लिखा नहीं है वैसे क्वेश्चन में, मान लो इसमें वेरिएंस भी आपसे पूछ ले, तो वेरिएंस के लिए आपको क्या करना है, आपको निकालना पड़ेगा ई एक्स स्क्वायर। तो ई, ई एक्स स्क्वायर में क्या करना होता है, आपको जो एक्स वाली वैल्यू है उसका स्क्वायर करके फिर इससे मल्टीप्लाई करना होगा। तो इसका स्क्वायर करोगे तो जीरो रहेगा, जीरो को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो ही रहेगा। वन का स्क्वायर वन होगा, मल्टीप्लाई करेंगे यही रहेगा आपके पास। यहाँ पर आ जाएगा टू, टू का स्क्वायर है फोर, फोर को इससे मल्टीप्लाई करेंगे फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। फिर आप इसको काट लेना दो से, एलसीएम लेंगे तो नाइन्टी फाइव आ गया।
तो आ जाएगा सेवेंटी टू अपॉन में नाइन्टी फाइव। सेवेंटी टू को अगर आप डिवाइड करोगे नाइन्टी फाइव से तो वैल्यू आ रही है हमारे पास zero point seven six, round off करके वैल्यू ज़ीरो पॉइंट सेवन सिक्स। तो ये तो हमारा निकला ई एक्स स्क्वायर। वेरिएंस ये नहीं होगा, वेरिएंस में इसको हम यूज़ करेंगे। वेरिएंस में फार्मूला होता है E X square minus E X का होल स्क्वायर। तो ई एक्स स्क्वायर आ गया आपके पास ज़ीरो पॉइंट सेवन सिक्स और इसका स्क्वायर करेंगे तो आएगा ज़ीरो पॉइंट थ्री सिक्स, माइनस करोगे सात में से तीन गए चार, यानी ज़ीरो पॉइंट फोर आ गया। अब एक चीज़ और होती है इसमें स्टैंडर्ड डेविएशन। अगर स्टैंडर्ड डेविएशन भी आपसे पूछ ले तो उस केस में क्या करना है, स्टैंडर्ड डेविएशन बन जाता है वेरिएंस का स्क्वायर रूट। तो आपको 0.4 का स्क्वायर रूट करना है। अब 0.4 का स्क्वायर रूट 0.2 मत लिख देना, ये 0.04 नहीं है, 0.4 है खाली। तो 0.4 का खाली बोतल वहाँ नहीं है बाहर, किसके लिए, किस काम के लिए चाहिए? तो इसकी वैल्यू निकालने के लिए जो लॉन्ग डिवीजन मेथड होता है उससे इसका स्क्वायर रूट निकालो आप। तो 0.4 का अगर आप स्क्वायर रूट निकालोगे तो यहाँ पर आपको डेसिमल लगा, जीरो लगाना पड़ेगा आगे, क्योंकि यहाँ पर पेयर होना चाहिए। अब स्टार्टिंग में डेसिमल आ गया तो यहाँ आंसर में भी डेसिमल आ जाएगा। अब यहाँ पर आप वैल्यू ले लेंगे सिक्स, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स, फिर डबल जीरो उतारेंगे, सिक्स और सिक्स ट्वेल्व। अब यहाँ पर आप थ्री ले लो तो ये ज़ीरो पॉइंट सिक्स थ्री के आसपास आ जाएगा। इसके बाद देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, लगभग इसी टाइप का क्वेश्चन लिया है मैंने इसके अंदर, मतलब सेम ही क्वेश्चन है मैं ये कहूँगा अगर, लेकिन जो फ़र्क है ताकि आप लोग इसमें कंफ्यूज ना हो कि कहाँ पर आपको कौन सा मेथड लगाना है। देखिए यहाँ पर भी ट्वेंटी बास्केट है, छः डिफेक्टिव है और दो बास्केट आपको निकालनी है। ठीक है, पिछले क्वेश्चन की तरह पिछले में कितने निकाली, दो निकाली थी, तीन, पिछले में भी दो ही निकाली थी हमने, इसमें भी दो निकालनी है। Prepare binomial distribution of the number of defective basket, मतलब बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन बनाना है मतलब आपको भी डिस्ट्रीब्यूशन फॉर्म में ही लिखना है। ठीक है, also find E X and variance of X of the, और यहाँ भी ई एक्स भी निकालना है, वेरिएंस ऑफ एक्स भी निकालना है। तो फिर क्वेश्चन में फ़र्क कहाँ पर है, तो क्वेश्चन में जो फ़र्क है वो यहाँ पर है। यहाँ पर कह रहा है विद रिप्लेसमेंट, और पिछले क्वेश्चन में अगर आपने ध्यान से देखा हो तो उसमें लिखा था विदाउट रिप्लेसमेंट। तो इन दोनों क्वेश्चन में वर्ड्स का फ़र्क आने से आपकी जो वैल्यूज़ है उन पर फ़र्क पड़ेगा। ठीक है, क्या फ़र्क पड़ेगा, जब बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन आप लगाते हो तो आपको सिंपली क्या करना है, एन आपको देखना भी कितना है, एन आपको कितना, मतलब आपको बास्केट निकालनी कितनी है, आपको दो बास्केट निकालनी है। टोटल बास्केट आपके पास ट्वेंटी थी, तो हम एक्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं यहाँ पर किससे, डिफेक्टिव बास्केट से, तो इसकी Probability क्या बनेगी, सिक्स अपॉन ट्वेंटी। इसको आप काट लेंगे और क्यू हमारा बनेगा सेवन अपॉन टेन। तो यहाँ पर जब हम एक्स की वैल्यू लेंगे तो एक्स की वैल्यू वैसी रहेगी, एक्स की वैल्यू जीरो आएगी, ठीक है, वन आएगी और टू आएगी। अब उसके हिसाब से आप Probability निकालो। अब यहाँ पर जब आप बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन से Probability निकालोगे तो आप जो पीछे हमने मेथड यूज़ करा है वो यूज़ ना करके आप ये वाला फार्मूला यूज़ करो, क्योंकि यहाँ पर विदाउट रिप्लेसमेंट नहीं हो रहा, यहाँ पर विद रिप्लेसमेंट हो रहा है। तो यहाँ पर एन की वैल्यू होगी आपके पास टू, दो बास्केट में से आपने कोई भी डिफेक्टिव नहीं निकाली, मतलब थ्री बाई टेन की पावर तो हो जाएगी ज़ीरो और सेवन बाई टेन की पावर आ जाएगी टू माइनस ज़ीरो करोगे तो टू। वन का मतलब है कि टू सी वन, कि आपने एक डिफेक्टिव निकाली है, तो थ्री बाई टेन की पावर वन हो जाएगी और सेवन बाई टेन की पावर भी वन हो जाएगी। और टू का मतलब है कि टू सी टू, तो थ्री बाई टेन की पावर आ जाएगी टू और सेवन बाई टेन की पावर जीरो आएगी, उसको आप लिखो या मत लिखो। ये वन हो गया, ये वन हो गया, ये बनेगा आपके पास फोर्टी नाइन अपॉन में हंड्रेड, यहाँ पर आ जाएगा ट्वेंटी वन अपॉन में हंड्रेड, इधर आ जाएगा आपके पास सॉरी ट्वेंटी वन टू ज़ा फोर्टी टू, ये भी टू भी आएगा क्योंकि टू सी वन को मल्टीप्लाई और सॉल्व करोगे तो टू आएगा, तो यहाँ पर बनेगा फोर्टी टू और यहाँ पर वन हो गया, ये आ गया नाइन, नाइन अपॉन में हंड्रेड। और हमेशा टोटल चेक कर लो, चाहे Probability डिस्ट्रीब्यूशन आप कर रहे हो चाहे बाइनोमियल कर रहे हो, डिस्ट्रीब्यूशन जब आप बना रहे हो उसका टोटल करो, ठीक है, नौ और दो ग्यारह और नौ बीस, चार चार आठ और दो दस, तो ये वन आना चाहिए। पिछले में भी वन आएगा, इसमें भी वन आएगा, तो चाहे आप बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन आप बना रहे हो चाहे आप Probability डिस्ट्रीब्यूशन उस फार्मूले से बना रहे हो, आएगा टोटल हमेशा वन। तो उससे चेक हो जाएगा आपका ये ठीक हो रहा है या नहीं हो रहा, कहीं गलती होगी तो उसको ठीक कर सकते हो। तो डिस्ट्रीब्यूशन आपका बन गया, इसमें एक्स की वैल्यू ज़ीरो वन और टू, यहाँ आ गया फोर्टी नाइन अपॉन में हंड्रेड, फोर्टी टू अपॉन में हंड्रेड और ये आ गया नाइन अपॉन में हंड्रेड। तो ये डिस्ट्रीब्यूशन है। अब देखो पीछे जो डिस्ट्रीब्यूशन था और इसमें फ़र्क है, दोनों की वैल्यूज़ में फ़र्क है, ठीक है। यहाँ डिस्ट्रीब्यूशन ये आ रहा था और वहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन वो आ रहा है। अब उसके बाद भी उसमें मीन निकालना, अब मीन निकालने के लिए इसमें आप फार्मूला आप ये वाला भी यूज़ कर, कर सकते हो, zero into this, one into this, two into में दिस, ऐसे भी कर सकते हो। मीन आपका उससे भी निकल जाएगा। मैं निकाल के यहाँ पर दिखा देता हूँ आपको। ये ज़ीरो आ गया, इससे वन को करोगे तो फोर्टी टू अपॉन में हंड्रेड आएगा, ये एटीन अपॉन में हंड्रेड आएगा, तो फोर्टी टू और एटीन बन जाएगा सिक्सटी, सिक्सटी अपॉन में हंड्रेड का मतलब आ जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स, ठीक है। और अगर हम इस बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन में जो मीन का फार्मूला है हम सीधा लगाएं, मीन का फार्मूला हमारे पास क्या है, मीन का फार्मूला होता है इसमें एन इंटू में पी, एन कितना हमारे पास, एन है दो, पी कितना हमारे पास थ्री अपॉन में टेन, तो आ जाएगा सिक्स अपॉन में टेन यानी जीरो पॉइंट सिक्स। तो आंसर हमारा इससे भी ये आ रहा है, हम आंसर हमारा इससे भी ये आ रहा है, तो हम ये क्यों लगाएं? तो जब भी बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन का केस होगा आप ये यूज़ मत करो, ठीक है, ये गलत नहीं है, लेकिन आप इसमें टाइम टेकिंग है, ये ये आप यूज़ करो सीधा। और ऐसे जब आप वेरिएंस निकाल रहे हो तो वेरिएंस का फार्मूला इसमें क्या होता है, वेरिएंस का फार्मूला होता है एन इंटू में पी इंटू में क्यू। तो आ गया two into three by ten into seven by ten, तो सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन टू ज़ा forty two, forty two by hundred यानी जीरो पॉइंट फोर टू। अगर आपसे स्टैंडर्ड डेविएशन पूछेगा तो फिर आपको इसका स्क्वायर रूट निकाल देना है। तो बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन में अगर मीन और वेरिएंस पूछ रहा है तो आप इन फार्मूले का यूज़ करो बजाय उस फार्मूले के, क्योंकि उससे अगर आप निकालोगे तो आपको ये सारी कैलकुलेशन करनी पड़ती है, तब जाके आपका ये मीन वेरिएंस आता है। उसके बाद अगर हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक टेस्ट हो रहा है, कह रहा है कि test consist of five question, पांच क्वेश्चन है टेस्ट में, and to pass the test student has to answer at least four question correctly. अगर टेस्ट में पास होना है तो कम से कम चार आंसर सही देने पड़ेंगे। Each question has the three possible answers, her question के तीन पॉसिबल आंसर हैं, of which only one is correct. If the student guesses on each question, what is the probability that the student will pass the test? तो स्टूडेंट उस टेस्ट को पास कर पाएगा, इसकी Probability क्या होगी? तो यहाँ पर x क्या बनेगा, x बनेगा कि उसे कम से कम चार क्वेश्चन सही अटेम्प्ट करने हैं, यानी चार अटेम्प्ट कर सकता है सही या पांच कर सकता है। अब सही या गलत क्या होगा? अब यहाँ पर क्योंकि यहाँ पर आपको ना वर्ड नहीं दिया, विद रिप्लेसमेंट और विदाउट रिप्लेसमेंट वर्ड नहीं दिया हुआ, लेकिन आप मुझे बताओ जब आपने पहला क्वेश्चन अटैम्प्ट करा उसमें आपको तीन ऑप्शन मिले, जब आप दूसरा क्वेश्चन अटैम्प्ट करने जाओगे तो क्या ऑप्शन कम हो जाएंगे? ऑप्शन तो वही के वही रहेंगे, तीन रहेंगे ना, ठीक है, वैल्यूज तो चेंज होगी लेकिन ऑप्शन तो आपके पास तीन ही रहेंगे। जब आप तीसरा क्वेश्चन अटैम्प्ट करोगे तब भी तीन रहेंगे, तो यानी ये भी बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन का केस है। इसमें नहीं लिखा हुआ तो आपको लैंग्वेज से समझ लेना है कि बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन का केस है यानी रिपीटेशन का केस है या नहीं है, ठीक है। तो अब इसमें आपको x की जो वैल्यू है वो आपके पास कितनी है, x की वैल्यू चाहिए आपको ग्रेटर देन और इक्वल्स टू फोर, ये आपको निकालना है। और क्वेश्चन है कितने, पांच क्वेश्चन है, तो n की वैल्यू होगी हमारे पास पाँच। सही आंसर की Probability क्या होगी, क्योंकि तीन ऑप्शन दे रखे हैं आपको, तो सही आंसर की Probability वन बाई थ्री होगी और गलत आंसर की Probability टू बाई थ्री होगी। अब सारी चीज़ें आपके पास है, बस इसका फार्मूला लगाओ। अब ग्रेटर देन इक्वल्स टू फोर का मतलब है कि चार भी हो सकता है, पाँच भी हो सकता है, क्या पाँच से ज़्यादा हो सकता है? नहीं हो सकता ना। तो हम यहाँ पर लेंगे P x equals to four plus P x equals to five.
जब आप x इक्वल्स टू फोर लोगे तो बनेगा फाइव सी फोर, तो p की वैल्यू आ गई वन अपॉन थ्री, इसकी पावर आ गई फोर, और q की वैल्यू आ गई टू अपॉन थ्री, इसकी power one, plus five C five, one upon three की पावर आ गई आपके पास फाइव, इसकी पावर जीरो आएगी, मत लिखो। फाइव सी फाइव फाइव हो जाएगा, ऊपर से यहाँ से टू आएगा, नीचे थ्री की पावर फोर ये और थ्री की पावर वन ये, तो आ जाएगा टू फोर्टी थ्री प्लस ये वन हो गया, यहाँ पर आ जाएगा one upon two four three, तो फाइव टू ज़ा ten plus one eleven upon two four three, ये बन जाएगी इसकी Probability. इसके पास होने की Probability आएगी इलेवन अपॉन में टू फोर थ्री। इसके बाद देखिए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें कहता है for a binomial distribution the mean is five. Binomial distribution में मीन को हम रिप्रेजेंट करते हैं म्यू से, ठीक है, म्यू मतलब एन पी, ये फाइव हो गया। स्टैंडर्ड डेविएशन, स्टैंडर्ड डेविएशन को रिप्रेजेंट करते हैं सिग्मा से, इसका फार्मूला होता है square root of N P Q, तो इसका स्क्वायर कर दोगे तो एन पी क्यू की वैल्यू आ गई फोर, ये बन गई दूसरी equation. Obtain the probability distribution and find the probability of a non zero value of this distribution. चलो उसको बाद में देखेंगे, पहले हम Probability डिस्ट्रीब्यूशन फाइंड करते हैं। Probability डिस्ट्रीब्यूशन फाइंड करने के लिए आपको पी की वैल्यू चाहिए, क्यू की वैल्यू चाहिए और आर की वैल्यू चाहिए और एन की वैल्यू चाहिए। तो इन दोनों को आप डिवाइड कर लो, डिवाइड करोगे तो आ जाएगा N P equals to five, इधर आ जाएगा एन पी क्यू, इधर आ जाएगा फोर। एन पी से एन पी क्यू कैंसिल, तो वन अपॉन क्यू की वैल्यू आ गई फाइव अपॉन फोर, यानी क्यू की वैल्यू आ गई फोर अपॉन फाइव। अगर क्यू फोर अपॉन फाइव है तो पी कितना हो जाएगा, वन में से इसको माइनस कर दोगे तो आ जाएगा वन अपॉन फाइव। अगर पी वन अपॉन फाइव है तो यहाँ पर पुट कर दो तो एन की वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी फाइव। अब Probability डिस्ट्रीब्यूशन पूछ रहा है तो आपको अब यहाँ पर एक्स की अलग अलग वैल्यू लेके दिखाने की जरूरत नहीं है। अब Probability डिस्ट्रीब्यूशन मतलब P X equals to R, ये बनाओ, एन सी आर, पी की पावर एन, क्यू की power N, sorry R, Q की पावर एन माइनस आर। तो आप बस ये बना के दिखा दो यहाँ पर कि P X equals to R is equals to N की वैल्यू है twenty five, twenty five C R, P की पावर, पी हो गया हमारे पास वन अपॉन फाइव, इसकी power R, four upon five की पावर एन माइनस आर। अब क्योंकि आर की वैल्यू यहाँ पर हमें कुछ स्पेसिफाई नहीं कर रखी है तो आपको कुछ पुट नहीं करना है। अगर आर की वैल्यू उसने बता दी होती कि एक दो तीन जो भी ले, लेनी है आपको, तो फिर हम जो डिस्ट्रीब्यूशन टेबल बनाते हैं वो टेबल बना के दिखा देते। अब उसके बाद कह रहा है कि यहाँ पर find the probability of a non zero value of the distribution. अब नॉन जीरो वैल्यूज़ का मतलब क्या है कि एक्स की जो वैल्यू है वो जीरो से बड़ी होनी चाहिए। तो हमें Probability किसकी फाइंड करनी है, एक्स की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो। अब ग्रेटर देन जीरो हम कहाँ तक लेके जाएंगे, पच्चीस तक लेके जाएंगे क्या, वन टू थ्री फोर फाइव। तो ग्रेटर देन वाले क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, हम क्या करेंगे, वन में से, इसमें जीरो तो काउंट नहीं होगा ना क्योंकि ग्रेटर देन जीरो है, तो वन में से आप जीरो को माइनस कर दो तो आ जाएगा वन माइनस, अब हमें आर की वैल्यू जीरो मिली है इस फार्मूले में, आर की जगह जीरो पुट कर दो, twenty five C zero, one upon five की पावर ज़ीरो और फोर अपॉन फाइव की पावर ट्वेंटी फाइव माइनस ज़ीरो। ये वन हो गया, ये भी वन हो गया, ये आ जाएगा फोर अपॉन फाइव की पावर ट्वेंटी फाइव। अब इसकी पावर ट्वेंटी फाइव आ रही है तो इसको खोलने की ज़रूरत नहीं है, इसको एक्सपेंड करने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही अपने आंसर को छोड़ देना। The probability that Rohit will hit a shooting target is two by three. जो रोहित है वो एक टारगेट को शूट करता है, इसकी Probability आपको दे रखी है टू बाई थ्री। तो टारगेट को वो शूट नहीं कर पाएगा तो इसकी बनेगी one by three. While preparing for an international shooting competition, Rohit aimed to achieve the probability of hitting the target at least once to be 0.99. तो उसको जो Probability अचीव करनी है ना कि कम से कम वो टारगेट को हिट करे, इसकी Probability कम से कम जो है ना एक बार टारगेट को हिट करे, इसकी Probability ग्रेटर देन ये होनी चाहिए। तो मतलब probability of x greater than और इक्वल्स टू वन is zero point nine nine, कि वो कम से कम टारगेट को एक बार हिट करे तो उसकी Probability इतनी होनी चाहिए। तो कम से उसे कितनी बार शूट करना है, यहाँ पर लिखा है what is the minimum number of chances. तो यहाँ पर आप ग्रेटर देन का साइन लेके भी सॉल्व कर सकते हो, ठीक है, या फिर अभी इसको ऐसे ही सॉल्व कर दो, बाद में जाके हम जो भी चांस आएंगे वो मिनिमम नंबर ऑफ चांसेस में आप कन्वर्ट कर देना। हमें बस पर्पस ये है कि इसकी Probability इससे ज़्यादा होनी चाहिए। तो अब इसको कर दो आप one minus P x equals to zero. तो यहाँ पर एन कितना हो गया, एन तो हमें निकालना है, ठीक है, ये आ गया ज़ीरो आपके पास, पी की वैल्यू आ गई टू अपॉन थ्री, ये आ गया वन अपॉन थ्री, ये आ जाएगा नाइन्टी नाइन बाई हंड्रेड। इसको इधर ले जाओ, इसको इधर लाओ, ये वन हो गया, ये वन हो गया, ये आ जाएगा वन अपॉन थ्री की power n, hundred minus ninety nine ये आएगा वन अपॉन में हंड्रेड और वन अपॉन थ्री की पावर एन। इसका रेसिप्रोकल कर लो तो थ्री की पावर एन जो है वो सौ या उस सौ के बराबर कब होगी, तो सौ के बराबर आप देखो तीन की पावर अगर आप चार करते हो तो एटी वन होता है, तो पाँच करोगे तो इसके बराबर होगी। लेकिन हमें क्या चाहिए, हमें मिनिमम नंबर ऑफ चांस चाहिए कि कम से कम इतने चांस तो उसके होने चाहिए ताकि हम इस टारगेट तक पहुंच सकें। अगर हम यहाँ पर चार वैल्यू लेंगे तो इस वैल्यू पर तो नहीं पहुंच सकते, हाँ पांच वैल्यू लेंगे तो इसको हम क्रॉस कर जाएंगे, तो क्या दिक्कत है, क्रॉस ही तो कर रहे हैं ना, कम तो नहीं हो रहे। तो इसलिए जो मिनिमम चांसेस हैं, मिनिमम चांसेस हमारे पास होने चाहिए फाइव। तो आप इक्वल्स टू लेके चलोगे तो आप ऐसे लिख दो, या स्टार्टिंग से ही आप यहाँ पर ग्रेटर देन का साइन लेके चलो तो आपके पास यहाँ पर अपने आप आंसर आ जाएगा। तो जैसे भी आप कंफर्टेबल हो उस तरीके से आप कर सकते हो।
क्वेश्चन नंबर 16 में कहता है कि एक die is thrown again and again until three fives are obtained. एक डाई को आपको जब तक तीन बार पाँच ना ले आओ तब तक आपको फेंकना है। तीन बार पाँच चाहिए, एक पाँच, दो पाँच, तीन बार पाँच चाहिए। अब कह रहा find the probability of obtaining the third five, जो तीसरा वाला पाँच है, in the seventh throw of the die. जब मैं डाई को सातवीं बार फेंकता हूँ तो मेरे को तीसरा पाँच मिलेगा। इस यानी इसका इनडायरेक्टली मतलब क्या हो गया कि जो ये पहले दो पाँच हैं ये हमें स्टार्टिंग के जो एक से लेकर छः थ्रो थे उसमें मिले होंगे, तभी तो सातवें थ्रो में हमें तीसरा पाँच मिलेगा ना। यानी पहले हमारे पास दो ऑलरेडी आ चुके हैं, लेकिन दो ऑलरेडी आने के लिए हमारे पास छः चांसेस रहे हैं। हो सकता है कि पहले दूसरे में आ गए हों, हो सकता है कि पहले और छठे में आए हों, लेकिन छः में से दो बार ऐसा हुआ कि हमारे पास दो पाँच आ चुके हैं। तो ये हमें पहले इसकी Probability निकालनी पड़ेगी अलग, फिर इसकी Probability अलग, और इन दोनों को करना पड़ेगा मल्टीप्लाई। मल्टीप्लाई क्यों करना है? क्योंकि हमारा इवेंट कंप्लीट नहीं हुआ था। हमारा इवेंट कंप्लीट होने के लिए हमें ये भी चाहिए और ये भी चाहिए। जब एंड वर्ड लग जाता है तो मल्टीप्लाई होता है, यानी दोनों काम करने पड़ते हैं। तो जब आप पहले छः थ्रो आप कर रहे हो उसमें से आपको दो बार पाँच चाहिए, तो एक्स की वैल्यू टू हो गई। अब पाँच आने की जो Probability है यानी जो सक्सेस है वो कितनी है, वो तो वन बाय सिक्स होगी, और क्यू कितनी हो जाएगी फाइव बाई सिक्स, क्योंकि डाइस पर अगर आप फेंकोगे तो पाँच तो एक ही बार आता है। तो अब यहाँ पर फार्मूले में आप लगाओगे वन बाय सिक्स की पावर टू और फाइव बाई सिक्स की पावर माइनस करेंगे तो आ जाएगा फोर। तो ये तो Probability बनेगी इसकी। फिर आप इंटू का साइन लगाएंगे, फिर आ जाते हैं इस Probability पर। अब जो सेवन्थ थ्रो है, सेवन्थ नाम उसका थ्रो है, इसकी सातवीं बार हम फेंक रहे हैं, लेकिन फेंक तो एक ही बार रहे ना, तो सातवीं बार हमने फेंका है मतलब एक बार फेंका है, और एक बार फेंकने पर पाँच के आने की जो Probability है वो होती है वन बाय सिक्स। तो बस इसको आपको अब सिंप्लीफाई कर देना है। सिक्स सी टू को आप सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा फिफ्टीन, ये यहाँ पर आएगा फाइव की पावर फोर मतलब सिक्स टू फाइव, नीचे सिक्स की पावर सिक्स, तो ऊपर आ जाएगा पिचहत्तर, पंद्रह दूनी तीस, सात सैंतीस, पंद्रह छः नब्बे और तीन तिरानवे, डिवाइडेड बाय सिक्स की पावर आ जाएगी सेवन। अब सिक्स की पावर सेवन अगर आ गई है तो इसको आप ऐसे ही छोड़ देना, कैलकुलेट करने की ज़रूरत नहीं है। जी नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। इसमें कहता है कि service call come to a maintenance centre according to a Poisson process and on average 2.7 call come per minute, यानी एक मिनट के अंदर हमें 2.7 कॉल्स आती हैं, ये एवरेज है। तो ये आ गया हमारे पास लैम्डा। पूछता find the probability that no more than four calls come in any minute. चार से ज़्यादा कॉल नहीं आएंगी, इसकी Probability बतानी है। तो चार से ज़्यादा कॉल नहीं आएंगी तो इसका मतलब क्या होगा, चार आएंगी या चार से कम आएंगी। तो Probability हमें किसकी निकालनी है, less than और इक्वल्स टू फोर। ठीक है, कह रहा है कि not more than four calls come in any minute, यानी चार से ज़्यादा कॉल नहीं आनी चाहिए। तो इसका एक मतलब ये भी तो हो गया ना कि चार से कम होंगी या चार होंगी। तो हमें इसकी Probability अब निकाल देनी है P x less than equals to four. तो अब इसके अंदर आपके पास क्या क्या आ जाएगा, P x equals to zero भी आ गया, फिर वन आ गया, टू आ गया, थ्री आ गया एंड फोर आ गया। अब पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन का फार्मूला यूज़ करोगे तो ई की पावर माइनस लैम्डा, फिर टू पॉइंट सेवन की power zero divided by zero factorial, two point seven की power one divided by one factorial, two point seven की power two divided by two factorial, two point seven की power three divided by three factorial, two point seven की power four divided by four factorial. अब ये ई की power minus two point seven ना ये सभी में आ रहा है, तो देखो इसमें से कॉमन आ गया आपके पास ई की power minus two point seven common आ गया, यहाँ से वन बच गया, इधर से टू पॉइंट सेवन, इधर करते हैं टू पॉइंट सेवन का स्क्वायर करके फिर उसको टू से डिवाइड, तो ये बनेगा आपके पास डिवाइडेड बाय टू यानी थ्री पॉइंट सिक्स फोर फाइव। तो अब यहाँ पर टू पॉइंट सेवन उसकी पावर कर लो आप थ्री, तो टू पॉइंट सेवन इसकी पावर करते हैं थ्री और डिवाइड कर लेते हैं इसको थ्री फैक्टोरियल मतलब सिक्स से, तो ये आ जाएगा three point two eight zero five. फिर आगे टू पॉइंट सेवन की पावर है फोर, उसको डिवाइड करना है आपको फोर फैक्टोरियल, फोर फैक्टोरियल हो जाएगा ट्वेंटी फोर, तो ये आ जाएगा two point two one four three. अब आपको यहाँ पर जो ई की power minus two point seven है, अगर इसकी वैल्यू दे रखी है तो ठीक है, नहीं दे रखी है तो आप इसको ऐसे कैसे छोड़ो, ई की पावर माइनस टू पॉइंट सेवन। अब बाकियों को इनको ऐड करो, तो ऐड करोगे इनको तो आ जाएगा पाँच और तीन आठ, ऐसा आ जाएगा चार और चार पाँच नौ, फिर आ जाएगा एक और आठ नौ, नौ और चार तेरह, बचा एक, दो और एक तीन, तीन और दो पाँच, पाँच और छः ग्यारह, ग्यारह और सात अट्ठारह, फिर एक बचा, दो और एक तीन, तीन छः, छः और तीन नौ, नौ और तीन बारह। तो ये आपके पास आंसर आ जाएगा। ऐसे इसको छोड़ देना है, अगर इसकी वैल्यू दे रखी होगी तो वो पुट करके इससे मल्टीप्लाई कर देना, फिर हमारा आंसर आ जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर कहता है कि for a Poisson distribution model if arrival rate of passenger at an airport is recorded as thirty per hour on a given day, मतलब किसी एक दिन पर एक घंटे के अंदर तीस पैसेंजर आ रहे हैं, तो लैम्डा यहाँ पर बन गया आपका, लैम्डा आ गया यहाँ पर आपके पास थर्टी पर आवर। कहता है find the expected number of arrival in the first ten minute of an hour. अब यहाँ पूरे आवर का नहीं बताना, ये कह रहा है कि पहले दस मिनट में कितने पैसेंजर आ रहे हैं उसकी आपको एवरेज वैल्यू बतानी है। तो यहाँ पर जो थर्टी था ये किसके लिए था, वन आवर के लिए। तो average, average for one hour ये तो थी थर्टी, वन आवर का मतलब सिक्सटी मिनट भी हो गया कि साठ मिनट के अंदर तीस पैसेंजर आ रहे हैं, तो एक मिनट में कितने पैसेंजर आ जाएंगे, यानी वन बाई टू। तो पाँच मिनट में कितने पैसेंजर आ गए, पाँच नहीं सॉरी दस मिनट में कितने पैसेंजर आ गए। तो यहाँ पर जो लैम्डा बनेगा आपका फाइव बनेगा इस पहले पार्ट में। दूसरे पार्ट में कहता है कि the probability of exactly four arrival in the first ten minute of an hour, यहाँ भी टेन मिनट पूछ रहा है, तो लैम्डा आपको ये नहीं लेना, ये लैम्डा पर आवर के लिए था, लैम्डा अब पाँच मिनट के लिए, आप दस मिनट के लिए ये है, तो इसमें लैम्डा की वैल्यू आपको पाँच लेनी है और P x equals to four निकालना है। तो यह आ जाएगा ई की पावर माइनस फाइव, फाइव की power four divided by four factorial. अब वैल्यू इसकी दे रखी है ठीक है, नहीं दे रखी तो कोई बात नहीं, ऐसे छोड़ देंगे। उसके बाद कहता है कि the probability of four और फ्यूअर, यानी चार या उससे कम। अब यहाँ पर भी टेन मिनट के लिए पूछ रहा है तो लैम्डा यहाँ भी यही आएगा, तो चार या उससे कम यानी less than equals to four. तो यहाँ पर भी जैसे आपने पिछला क्वेश्चन करा है वैसे ही आपको करना है बिल्कुल, कि चार या उससे कम आएगा नहीं, ई की पावर माइनस फाइव और फिर फाइव की पावर ज़ीरो, ये तो हो गया जीरो के लिए, फिर वन के लिए, फिर टू के लिए, फिर थ्री के लिए, जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में करा था सेम उसी तरीके से आप बस कर देंगे इसको, और जो कॉमन निकल जाएगा उसको कॉमन निकाल देंगे। डी में कहता था probability of ten और more arrival in an hour given that there are eight arrival in the first ten minute of that hour. ये कह रहा है कि जो पहले दस मिनट है उसके अंदर आठ अराइवल हो चुके हैं, तो आपको Probability निकालनी थी दस या उससे ज़्यादा अराइवल की एक घंटे में, लेकिन उसमें से जो एट अराइवल है वो तो फर्स्ट टेन मिनट में हो ही चुके हैं। तो अब जो रिमेनिंग टाइम है आपके पास वो पचास मिनट का है, यानी अगले पचास मिनट के अंदर अब हमें कितने अराइवल की एक्सपेक्टेड वैल्यू निकालनी है। इसमें क्या रहा था टेन और मोर, लेकिन उसमें से आठ आ चुके हैं, तो हमें पहले तो क्या करना है, लैम्डा निकालना है फिफ्टी मिनट के लिए।
तो इसमें लैम्डा कितना बनेगा, देखो एक मिनट के लिए हमारे पास कितना था, एक मिनट के लिए वन बाई टू था, तो फिफ्टी मिनट के लिए कितना आ जाएगा, तो लैम्डा आएगा ट्वेंटी फाइव। और आपको जो Probability निकालनी है एक्स की ग्रेटर देन और इक्वल्स टू टू निकालनी है, दो या उससे ज़्यादा। क्यों? क्योंकि आपको निकालना तो दस था, लेकिन दस में से आठ, यानी जैसे आठ गेस्ट आप, आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि आपके घर में दस से ज़्यादा गेस्ट आ सकते हैं, तो आठ गेस्ट तो पहले दस मिनट में ही आ गए, तो बाकी के गेस्ट कितने बचेंगे, यानी दो या उससे ज़्यादा गेस्ट और आ सकते हैं अगले पचास मिनट में। तो उसकी Probability आपको फाइंड करनी है। तो अब इसकी जगह आप क्या करोगे, one minus P x equals to zero और एक्स इक्वल्स टू वन कर लो, तो ई की power minus twenty five, twenty five की power zero divided by zero factorial, फिर ई की power minus twenty five, twenty five की power one divided by one factorial, फिर वो ई की पावर माइनस ट्वेंटी फाइव तो कॉमन आ जाएगा, यहाँ पर वन आ गया, यहाँ ट्वेंटी फाइव यानी ट्वेंटी सिक्स। तो यही आपका आंसर आ गया। वैल्यूज़ अगर दे रखी है ठीक है, नहीं दे रखी है तो ऐसे ही छोड़ देना। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है student of a class were given a mechanical aptitude test, their marks were found to be normally distributed with mean sixty. तो मीन तो आपको यहाँ पर सिक्सटी दे दिया इसने, स्टैंडर्ड डेविएशन दे दिया आपको फाइव। कह रहा है कि what percent of the student scored more than sixty marks, कि सिक्सटी मार्क्स से ज़्यादा आने वाले जो स्टूडेंट है उनकी Probability क्या है। तो ये जो एक्स वेरिएबल आपको दिया हुआ है सिक्सटी, इसको कन्वर्ट करो आप पहले जेड में। तो जेड का फार्मूला होता है x minus mu divided by standard deviation. तो एक्स हमारे पास सिक्सटी है, माइनस सिक्सटी डिवाइडेड बाय फाइव तो ज़ीरो आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको निकालना है P Z greater than zero. तो पी ज़ीरो की जो वैल्यू होती है ये ज़ीरो पॉइंट फाइव होती है, चाहे यहाँ ग्रेटर का साइन आ जाए चाहे लेस का साइन आ जाए, उसकी वैल्यू तो ज़ीरो पॉइंट फाइव ही रखनी है। उसके बाद सेकंड पार्ट पे चलते हैं। यहाँ क्या रहता है लेस देन fifty six, less than fifty six मतलब एक्स की वैल्यू लेस देन फिफ्टी सिक्स। तो इस केस में जेड निकालोगे आप तो आ जाएगा फिफ्टी सिक्स माइनस सिक्सटी अपॉन में फाइव, तो यह आ जाएगा माइनस फोर अपॉन फाइव यानी माइनस जीरो पॉइंट एट। तो हमारे पास ये बन गया पी, तो हमारे पास ये बन गया P Z less than minus zero point eight, ये वैल्यू आ गई। अब इसको जब हम जो अभी तक हम बुक फॉलो करते आ रहे हैं तो उसमें हम इसको कैसे लिखते थे, लेस देन का साइन है तो हम लिखते थे f of minus zero point eight, और अगर माइनस आता है तो हम लिखते थे one minus f of zero point eight. तो उसके बाद हमें इसकी वैल्यू मिलती थी, वो वैल्यू हम पुट कर देते थे, हमारा आंसर आ जाता था। ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि अगर नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व आपको ये दिया हुआ है तो ये ज़ीरो पॉइंट एट मान लो इधर है, तो हमें इसकी वैल्यू दे रखी होती थी।
और टोटल वैल्यू में से जब हम इसकी वैल्यू माइनस करेंगे तो हमारे पास ये वाली वैल्यू आ जाती थी, ये होता था। लेकिन अब यहाँ पर जो वैल्यू आपको दे रखी है ना, ये वैल्यू आपको दे रखी है जीरो से लेकर जीरो पॉइंट एट तक दे रखी है, तो आपको वैल्यू ये पूरी नहीं दे रखी है। आपको वैल्यू इसने क्या कर रखा है, वैल्यू उसने आपको दे रखी है इतनी, यहाँ तक वैल्यू दे रखी है ये वाली। तो हम क्या करेंगे, इसको हम जैसे हम लिख, जब हम ये लिखेंगे कि probability of z less than minus zero point eight, तो इसका मतलब हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं probability of z greater than zero point eight, ऐसे भी तो लिख सकते हैं ना, दोनों बातें तो एक ही होती हैं। क्योंकि अगर लेस में आप, जब आप इसको लेस में ऐसे निकालोगे माइनस ज़ीरो पॉइंट एट, आप लेस का मतलब है कि ये वाला एरिया निकाल रहे हो, तो अगर हम ये वाला एरिया निकालें तो ये दोनों एरिया आपस में बराबर ही तो होते हैं, तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। तो अब z greater than zero point eight का मतलब है कि मैं जो Probability पूछना चाह रहा हूँ यहाँ पर, वो Probability मैं निकालना चाह रहा हूँ कौन सी, ये वाली, ये वाली Probability मैं निकालना चाह रहा हूँ। तो ये वाली वैल्यू निकालने के लिए हम क्या करेंगे, अब इसके लिए आपको देखो यहाँ पर समझो, हमें सिर्फ ये वाला पोर्शन निकालना है, ये जीरो पॉइंट एट है, हमें ये वाला पोर्शन निकालना है। और यहाँ पर होता है ये जीरो पॉइंट फाइव की लाइन होती है, इधर भी जीरो पॉइंट फाइव हो गया, इधर भी जीरो पॉइंट फाइव आ गया। तो ये जो इधर वाला पार्ट है जीरो पॉइंट फाइव वाला, उसमें से अगर आप ये वाला पोर्शन माइनस कर दो, क्योंकि आपको जो वैल्यू दे रखी है ना ये इसी की दे रखी है, जीरो से लेकर जीरो पॉइंट एट, मतलब जीरो से लेकर जीरो पॉइंट एट तक की वैल्यू आपको दे रखी है zero point two eight eight one. तो हम क्या करेंगे, जो ये वाला पोर्शन है जीरो पॉइंट फाइव, इसमें से माइनस कर देंगे zero point two eight eight one को, तो आ जाएगा ten minus one nine, nine minus eight one, nine minus eight one, four minus two, ये आ जाएगा टू। तो zero point two one one nine ये हमारा आंसर बनेगा। तीसरे पार्ट पे चलते हैं, यहाँ पर कहता है कि फोर्टी फाइव टू सिक्सटी, तो फोर्टी फाइव टू सिक्सटी पहले आप इसकी वैल्यू निकाल लो। अगर हम एक्स की वैल्यू फोर्टी फाइव लेते हैं तो जेड की वैल्यू क्या आएगी, जेड यहाँ पर फोर्टी फाइव आ गया, जेड की वैल्यू थी, ओ म्यू की वैल्यू थी हमारे पास सिक्सटी, म्यू की वैल्यू सिक्सटी थी अपॉन में फाइव, तो फोर्टी फाइव माइनस सिक्सटी फाइव आ जाएगा ये माइनस थ्री। और अगर एक्स की वैल्यू होगा हमारे पास कितनी, सिक्सटी फाइव, तो उस केस में जो जेड होगा उसकी वैल्यू आ जाएगी सिक्सटी फाइव माइनस सिक्सटी अपॉन में फाइव, यानी आ गया वन। तो आपको Probability फाइंड करनी है माइनस थ्री से लेकर प्लस वन तक। तो अब इसको हम किस तरीके से एक्सप्रेस करें, क्योंकि हमें वैल्यूज इस तरह से दे रखी है जीरो से थ्री और जीरो से वन, ऐसे वैल्यू आपको दे रखी है, यानी माइनस थ्री का तो यहाँ पर कोई नामो निशान नहीं है। तो हम इसको कैसे यूज़ करेंगे, तो यहाँ पर देखो कर्व में देखो, मान लो मैं इसको मान लेता हूँ कि चलो दूसरा ही बना लेते हैं एक।
मान लो हमने एक कर्व बना लिया, मेरे को वैल्यू चाहिए, ये माइनस थ्री है और ये प्लस वन है, ठीक है, इस मेरे को ये वाली वैल्यू चाहिए। तो अब इस वाली वैल्यू के लिए एक बीच में पॉइंट जीरो भी आएगा ही आएगा कहीं ना कहीं। तो माइनस थ्री से जीरो और जीरो से वन, ऐसे मैं इसको दो पार्ट्स में तोड़ लेता हूँ कि मेरे को Probability चाहिए माइनस थ्री से लेकर माइनस थ्री से लेकर जीरो तक और फिर जीरो से लेकर वन तक, ऐसे बन गया, जीरो दोनों में काउंट हो जाएगा। अब यहाँ पर जो माइनस थ्री से जीरो निकालोगे या जीरो से थ्री निकालोगे, बात तो एक ही होगी ना। अगर मैं Probability निकालता हूँ, जैसे ये जीरो है, यहाँ पर माइनस थ्री है, यहाँ पर प्लस थ्री है, तो अगर मैं ये Probability निकालूँ या फिर मैं ये निकालूँ तो दोनों बराबर ही होगी। यानी इसको माइनस थ्री से जीरो को मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ कि जीरो से लेकर प्लस थ्री तक, और ये तो प्लस में आई गई आपके पास। तो ये जीरो से लेकर थ्री तक की वैल्यू आपको ये दे रखी है zero point four nine eight six, और जीरो से लेकर वन तक की वैल्यू आपको ये दे रखी है zero point three four one three. अब आप इन दोनों को ऐड कर दो, छः और तीन नौ, आठ और एक नौ, चार और नौ तेरह, चार तीन सात और एक आठ, तो आंसर आ गया zero point eight three nine nine. तो अब आपको मैंने ये तरीका इसलिए बताया क्योंकि अगर आपके एग्जाम में ऐसे वैल्यूज़ मिल जाएं तो उससे कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है, आप ऐसे भी कर सकते हो। अगर नेगेटिव वाली वैल्यू दे रखी है तो जैसे हम पहले करते आ रहे थे वैसे आप करो, उस मेथड से आपको क्वेश्चन कर लेने, और ऐसे अगर वैल्यूज़ दे रखी हैं तो इससे भी आपको प्रैक्टिस कर लेनी चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट में कहता है कि given that, given that the score of a set of candidate on an IQ set are normally distributed, if the IQ test has a mean of 100, IQ test का मीन आपको दिया हुआ है 100 and a standard deviation of 10, तो what is the probability that a candidate who takes the test will score between 90 and 100? तो 90 और 100 के बीच में उसका स्कोर रहेगा, इसकी Probability आपको निकालनी है। तो आप पहले z की वैल्यू निकालो, z की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से, पहले अगर 90 के हिसाब से करेंगे तो 90 माइनस हंड्रेड अपॉन में 10 यानी माइनस वन आ गया, और अगर 110 के हिसाब से आप निकालोगे तो ये आ गया प्लस वन। तो ये बन गया आपके पास probability of minus one to plus one. अब यहाँ पर वैल्यू आपको सीधा दे रखा है, एफ वन की वैल्यू ये, एफ माइनस वन की वैल्यू है, तो इसको आप जैसे हम पहले से करते आ रहे थे इसको हम ऐसा करेंगे F one minus F of minus one. अब क्योंकि इसकी वैल्यू आपको सीधा ये दे रखी है, इसकी वैल्यू भी दे रखी है, दोनों को माइनस कर दो। एफ वन की वैल्यू, सॉरी उल्टा लिख दिया, एफ वन की वैल्यू है zero point eight four one three Zero point eight four one three और इसकी है zero point one five eight seven. तो thirteen minus seven six, eleven minus ten minus eight two, thirteen minus five eight, seven minus one six, तो zero point six eight two six ये हमारा आंसर आ जाएगा। तो अब जैसे आपको दोनों तरीके मैंने आपको बता दिए, दोनों तरीकों में से जैसे भी आपको वैल्यू दे रखी हो एग्जाम में वैसे ही आप इसको यूज़ करना। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ। Thanks to all of you.